हमने अभी कुछ तेर पहले विर्चुलाइजेशन का वर्ड पढ़ा हमने यह देखा कि विर्चुलाइजेशन के जरिए एक सिस्टम को मुल्टिपल यूजर्स के दम्यान में शेयर करवाया जा सकता है आईए देखते हैं विर्चुलाइजेशन क्या है इसकी यूटिलाइजेशन को हम बढ़ा सकते हैं कहने का मतलब यह है कि एक इसे दोर में है कि बहुत ज्यादा क्पैसिटी कम्प्यूटिंग क्पैसिटी अवेलेबल है तो यह कम्प्यूटिंग क्पैसिटी को हम शेयर कर सकते हैं एक सर्वर को हम शेयर कर सकते हैं डिफरेंट यूजर्स के दरम्यान में और हम उन यूजर्स की रिक्वार्मेंट उसको पूरा भी कर सकते हैं कम्प्यूटिंग रिक्वार्मेंट को इस तरह से अगर हम virtualization यूज़ करते हैं A single hardware machine is multiplexed among multiple virtual machines यानि जो एक physical machine है, server है for example उसको हम multiple virtual machines के दर्मयान share कर सकते हैं वो virtual machines यानि वो ख्यालाती तोर पे exist कर रहे हैं उनकी physical existence नहीं है physical existence उस machine के है जिसके उपर ये virtual machines जो है वो चल रही है A software-based virtual machine monitor manager or VMM or hypervisor is a program that manages the hardware resources for the VMs and also keeps each VM from disrupting other VMs कैसे होता है ये virtualization? Basically software है virtualization का उसको हम virtual machine monitor भी कह सकते हैं उसको हम hypervisor भी कह सकते हैं ये software accommodate करता है multiple virtual machines को और इस बात को possible बनाता है कि वो सब virtual machines मिलके एक processor यूज कर सकें जो computer के दूसरे resources हैं वो मिलके share कर सकें memory है hard disk है network है तो ये किस तरह से possible होता है एक virtualization layer इसको हम कह सकते हैं एक software है जो हम इंस्टॉल करना पड़ता है अब इसके virtualization के जो different implementation levels है उन्हें से सबसे जो basic level है वो है instruction set architecture level ये याद रखिए कि virtualization के perform करने के लिए हमें कोई software tool चाहिए है अगर हम बात करते हैं instruction set level की यानि बिलकुल basic level पर हम बात करते हैं प्रोसेसर के उपर जो instruction execute हो रही है उनकी बात करते हैं तो ये possible है कि अगर हम एक tool for example interpreter हम use करें और वो एक legacy code या किसी और language में लिखावा code है उसको उस binary language में translate कर दे कि जो प्रोसेसर के उपर execute हो सके तो इसका ये मतलब है कि अगर बहुत पुराने जो code है जो legacy code कहेंगे हम उनको हम उनको ने प्रोसेसर के उपर भी run कर सकते हैं अगर हमारे पास वो जो जो software है जो वर्चलाइजेशन इदर परफॉर्म कर रहा है इंस्ट्रक्शन लेवल की interpreter वो वेलबल हो सेकेंड जो लेवल है वो है hardware abstraction लेवल कि जिसमें hardware ऐसा यानिके जो एक सिंगल हम प्रोसेसर की बात नहीं कर रहे हैं हम फुल जो है components की बात कर रहे हैं कर सर्वर के तो hardware components for example CPU है RAM है डिस्क है network card है of a physical system are virtualized and share among virtual machines यह इन सबको virtualize कर दिया जाता है इनकी physical existence के साथ साथ इनकी एक virtual existence बनाई जाती है और इनको जो virtual machines हैं उनके दरम्यान में divide कर दिया जाते हैं उनके तक्सीम कर दिया जाते हैं उनके दरम्यान share कर दिया जाता है और जो tool इसको इस यानि hardware virtualization को hardware level को perform कर रहा है उसको हम formally हम hypervisor इसका नाम देंगे बकायदा तोर पर यह हम virtual machine monitor कहेंगे हम पहले virtual machine monitor और hypervisor in general हमने पहले पढ़ा है अगर हम उसको in particular देखें तो वो hardware abstraction level virtualization perform कर रहा है अगला जो level है वो है operating system level the operating system या OS running over a server accommodates multiple containers or VMs the host operating system acts as the abstraction layer between hardware and the container कि जो operating system है पहले हमने बात की इससे पहले hypervisor की जो हमें tool install करना पढ़ता है server की उपर for hardware restriction level virtualization वो है hypervisor वो हमें install करना पढ़ता है यह जो operating system level है इसमें operating system ही hypervisor का भी काम करता है और वो क्या है कि वो multiple virtual machines अपने उपर अपने साथ accommodate करता है और उनकी जो processing requirement है storage requirement है उनको वो पूरा करता है library support level virtualization virtualization में जैसे हम देख रहे हैं कि एक physical server को virtual जो है resources में change करके आगे virtual machines को दे दिया जाता है या उनके दुम्यान में share किया जाता है अगर कोई virtual machine actually जो hardware component यूज करना चाहरी है for example graphic card है कोई virtual machine उसको access करना चाहरी है graphic card पे GPUs हैं जिनकों के आप programming के लिए ये processing के लिए भी आप यूज कर सकते हैं using CUDA language CUDA तो उसी की जो एक जो virtualized form है वो है VCUDA कि जो calls हैं वो available है virtual machine को using VCUDA और वो calls receive करके ये environment actual जो physical graphic card है उसके उपर वो जो instructions है वो execute करवा सकता है using VCUDA API calls last में हमारे पास application level है virtualization का an application acts as a VM through wrapping of application in an abstraction layer which isolates it from operating system and other applications एक application को आप एक ऐसी जो abstraction layer में आप चलाएं कि जो जिसकी वजासे उस abstraction layer की वजासे वो application खुदी एक virtualization layer as programming environment इसकी एक दूसरी जो type हो सकती है वो है कि उससे मुराद एक ऐसा virtual system है कि जिसमें एक hard disk virtual hard disk for example एक hard disk लगी होई है उसकी virtual RAM है उसका virtual processor है उसका एक virtual network ID का NIC card है यह सब के सब चीजें map हो रही है physical resources पे उस server पे जिसके virtual machine चल रही है जो एक virtual machine का virtual processor है वो उसके जो server जो hosting server है उसके physical processor का एक part share कर रहा है यूज कर रहा है इस तरह उसी server पे एक दूसरी virtual machine भी है अगर तो वो दोनों virtual machines मिल के वो processor एक share कर रही है RAM share कर रही है hard disk for example share कर रही है network capacity जो है वो शेयर कर रही है so जब हम आगे चलेंगे और मैं virtual machine अगर कहूंगा तो उसे मुराद वो एक virtual system है कि जो हमें जो act है वो physically server की तरह वो act कर सकता है लेकिन वो virtually create किया हुआ system है झाल